मद्धिप्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही विकास स्यात्रा के जगे जगे से रोचक मामले सामने आ रहे हैं कहीं जंदा विकास स्यात्रा को विना स्यात्रा बता रही है तो कहीं विकास स्यात्रा का बड़ा गुरगान किया जा रहा है वहीं गुरुवार को एक नया मामला पन्ना जिले से सामने आया जहाँ पर पन्ना कलेक्टर संजे कुमार और मिस्टर पर राजनेतिक रंग चड़ा हुआ दिखाई दे रहा था वहीं इस मामले में अब कॉंग्रेस की टिपड़ी आई है कॉंग्रेस के PCC मेंबर पपूदीक्चित ने अमान गंज विकास यात्रा के दौरान भाजपा के पक्ष में लोगों को संबोधित एबं भाजपा के एजेंट बने कलेक्टर पन्ना को ततकाल हटाने की मांगी है उन होगे देश को आजाद में आजादी कम्रित काल चल रहा है और शताब जी 25 साल बाद मनाई जाएगी हमारे प्रदान मंत्री जी का सपना है कि जब शताब जी मने तब भी यही सरकार रहे है पहले आपको अगले 25 साल तक इसी फिद्दत से इसी मेहनत से आपको इस सरकार के सा आपको बुने रहना है किसी की बटकाने किसी की बर्माने में आने की बिल्कुल ज़रूत नहीं है क्योंकि यह सरकार पहली बार है अब यह रात के नो बज़ रहे हैं सारे जिलास तरी अधिकारी कर हमारे यहां बेटे हुएं और किसी को न्दीत आती नहीं दिख रही हुए यह मानि मुखमंत्री जी ने साफ कहा कि यह आप लोगों की सेवा का हम लोगों के दुखलों मौका मिला सब्सक्राइब कर रहे थे बहुत सारे लोग हमारे साथ पढ़ाई कर रहे थे क्यों मेरा ही सेवेक्शन क्यों हुआ है संजय मेसरा ने जो अमान गंज की सवा में बोला है यह बहुत आपत्ती जनक है और कलेक्टर पन्ना को ऐसे नहीं बोलना चाहिए वह बोल रहे हैं भाटपा के एजेंट बन के बोल रहे हैं और सीदे बोटरों को कह रहे हैं कि भाटपा की पक्ष्पे बोट करें जो एक आई इस अधिकारी को यह सोवर नहीं कि अब इनके लिए इनकी जो आई इस लाभी है उनको पत्र लेखा जाएगा राजपाल को व्यापन सोवर जाएगा कि अधिकारी की निन्दा करते हैं कि इतने बड़ी पत्पे बैठके और ऐसा काम करें किसी पार्टी का प्रिचार करें इसके हम भूर निन्दा करें